कि नवस्कार दोस्तों सेने माहौल में आपका स्वागत है जिग्रा वासन बाला की फिल्म है धर्मा प्रोडेक्शन ने इसे प्रोड्यूस किया है आलिया भट भी इसके निर्माता है उनकी बहांद शाहिन भट है सोमेन मिस्रा निर्माताओं में है वरून ग्रोवर ने इसके गीत लिखे है इस फिल्म का मेरे लिए खास महत्व है वो इस तरीके से मैं बताओं एक जमाने में पैशन पॉर सिनेमा पोर्टल हुआ करता था वहां बहुत सारे महत्वा कांची उत्साहित और फिल्मों में काम करने के इच्चोक युवा जुड़े थे वेवान लिखते थे सिनेमा पर निराय रखते थे सिनेमा की बाते करते थे हैं सोमेन इब्स्रा और वहसंबाला वहीं से निकले हुए हैं हम सभी जानते हैं सोमीन इब्स्रा के बारे में कि वे है पहले पत्रकार थे बाद में धर्मा पॉडेक्शन से जूड़े वहसंबाला अनुराओ कर्षप के सहायक हुआ करते थे और धीरे-धीरे धीरे-फिल्म निर्देशन में आये वरून ग्रोबर भी अनुराग कर्षप से सुरुवात करके आज एक खास मुकाम पर पहुंचे हुए हैं जहां अपने गीतों की वज़े से और स्टंडप कमेडी की वज़े से खासे मशूर हैं और इन तीनों की संगत में आ रही है फिल्म इसलिए मत्रपूर्ण हो जाती है उस पर कभी में टीटेल में अलग से बात करूँगा कि इन तीनों ने मिलके फिल्म इंडिस्ट्री के इस चक्रवीव को भेद कर अंदर तक पहुंचे हैं या फिल्म इंडिस्ट्री की अंदरूनी विरादरी ने इन्हें समाहित कर लिया है खुद के अंदर किसका किसके उपर क्या असर हुआ है कौन अपनी बात कह पह रहा है कौन बदल रहा है ये तो वक्त बताएगा और आने वाले 10-20 सालों के बात पता चलेगा कि किसने क्या किया और कौन किस से प्रभावित हुआ फिल्हाल